सब्सक्राइब करें Parishkar कॉलेज यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर करें, जिससे हमारे सभी वीडियोस नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचें।
नमस्कार विद्यार्थियों, Parishkar college of global excellence में आप सभी का स्वागत। मैं डॉक्टर किरण शर्मा। देखिए विद्यार्थियों, BA प्रथम वर्ष की ये प्रथम कक्षा है। चूंकि आप सभी विद्यार्थी अभी बारहवीं कक्षा पास करके आए हैं और बारहवीं कक्षा पास करने के बाद अभी आपने सपने संजो लिए हैं कि आपने अपने ड्रीम कॉलेज में आपने क्या ले लिया है, अपना एडमिशन भी ले लिया है, लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से आप अपने ड्रीम कॉलेज में जो हैं अभी नहीं जा पा रहे हैं। तो आप इन कक्षाओं के माध्यम से आप क्या कर सकते हैं, अपने BA पार्ट प्रथम वर्ष की क्या कर सकते हैं, तैयारी कर सकते हैं। देखिए विद्यार्थियों, अभी तक हमने क्या किया था, जब बारहवीं में हिंदी साहित्य को पढ़ा था तो हिंदी साहित्य में हमने केवल एक पेपर के रूप में अपनी परीक्षा दी है। चूंकि आप BA पार्ट प्रथम के विद्यार्थी हो गए हैं और आपने हिंदी साहित्य जो है विषय ले लिया है, हो सकता है कि बहुत से विद्यार्थी जो है हिंदी साहित्य को नए विषय के रूप में लेंगे, जिन्होंने आज तक क्या है हिंदी साहित्य को पढ़ा नहीं है, लेकिन वो अब अपने आगे के जीवन में हिंदी साहित्य को, भाषा को लेकर आगे चलना चाहते हैं। तो वे विद्यार्थी भी जो हैं इस लेक्चर के माध्यम से क्या कर सकते हैं, अपने ज्ञान में वृद्धि कर सकते हैं। तो देखिए विद्यार्थियों, अभी तक हमने बारहवीं में केवल एक पेपर के रूप में हिंदी साहित्य की परीक्षा दी है। तो BA पार्ट प्रथम वर्ष में आते ही सबसे पहले हिंदी साहित्य जो विषय है इसके दो पेपर की परीक्षा लगेगी, प्रथम पेपर और द्वितीय पेपर। ये आपको पता होना चाहिए कि प्रथम पेपर हमेशा ही जो है वो पद्य का रहता है, चाहे वो आपके आदिकाल भक्तिकाल का हो, चाहे वो रीतिकाल का हो, चाहे वो आधुनिक काल का हो। तो इस तरह से हम जो हैं BA पार्ट प्रथम की प्रथम कक्षा में आज का जो पहला पेपर है उसे प्रारंभ करने जा रहे हैं। और उस प्रारंभ करने के साथ ही हम देख रहे हैं कि हिंदी साहित्य का जो प्रथम पेपर है इसमें आज की कक्षा में हम आदिकाल और भक्तिकाल को पढ़ेंगे। टॉपिक भी आपके सामने है कि क्या हमें फर्स्ट ईयर में पढ़ना है। अब चूंकि हमने ये तो हमने जान लिया कि आज हमारी कौन सी क्लास है और किस क्या विषय हमें पढ़ना है। विषय और क्लास को जानने के बाद एक छोटा सा होमवर्क आप सभी विद्यार्थियों को करना है। क्या है वो होमवर्क? देखिए, हमारा जो Parishkar world का जो यूट्यूब चैनल है उसे आप सब्सक्राइब करेंगे। सब्सक्राइब करने के बाद आप जो हमारा बेल आइकन है इसको प्रेस करेंगे, इसको क्लिक करेंगे, ताकि कंपटीशन से जुड़ी हुई जो भी जानकारी है वो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। जो भी नए वीडियोस हम अपलोड कर रहे हैं उनकी जानकारी आप तक पहुंचे। और आप भी क्या कीजिए, अपने मित्रों के साथ इस चैनल को क्या कीजिए, शेयर कीजिए और इस पर जो भी आपको जानकारी मिल रही है उसका आप लाभ उठाइए और अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कीजिए। इसके साथ ही एक छोटा सा काम आपको और करना है, वो काम ये है कि Parishkar College का ही यूट्यूब चैनल है, उसे भी आप क्या करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। और सब्सक्राइब करने के बाद हमें पता ही है कि हमें क्या करना है, बेल आइकन पर क्लिक करना है ताकि जो भी नई जानकारी, जो भी नए नोटिफिकेशन है, जो भी आपको अपडेट जो वीडियो है वो आपको मिल जाएंगे। तो ये दो छोटे से काम आप जरूर करेंगे क्लास को शुरू करने से पहले। आशा करती हूं कि आपने ये होमवर्क अपना कर लिया है। चलिए अब विधिवत रूप से आज की कक्षा को हम शुरू करते हैं। चूंकि देखिए हिंदी साहित्य जो है वो आपकी आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं में भी आपकी मदद करेगा। अगर आप जो हैं वो भविष्य के अंदर टीचर बनना चाहते हैं और टीचर बनने के साथ आपको first grade, second grade, MA करने के बाद अगर आप कॉलेज लेक्चरशिप देना चाहते हैं, नेट की परीक्षा को आप पास आउट करेंगे, तब आपका यह विषय जो है मदद करेगा। और कुछ विद्यार्थियों ने सिविल सर्विसेज में जाने का सोचा है, तो अगर वे सोचते हैं कि आरएस मुझे फाइट करना है तो आरएस के मेन में भी आपको जो है हिंदी व्याकरण का प्रश्न पत्र मिलेगा। इसके साथ ही जो विद्यार्थी सोच रहे हैं कि हमें आईएएस ऑफिसर बनना है, तो वहां तो हिंदी साहित्य का पूरा जो पेपर है मेंस में एक विषय के रूप में लगा हुआ है। इस विषय के साथ आप जिनका सपना है सिविल सर्विसेज में जाकर ऊंचे पद पर कार्य करने का या सिविल सर्विसेज में जाकर जो है देश की सेवा करने का, वहां हिंदी साहित्य जो है उनकी बहुत मदद करेगा। और जो शिक्षक सेवा में जाना चाहते हैं, शिक्षक लाइन में जो जाना चाहते हैं, उनके लिए भी विषय जो है बहुत वेटेज रखता है। तो देखिए शुरू करते हैं आज की कक्षा को विधिवत रूप से। चलिए तैयार हैं आप? तो चलिए आपके सामने जो पहली स्लाइड आने वाली है, उस पहली स्लाइड में हम देख लें कि जो राजस्थान विश्वविद्यालय से जो विद्यार्थी जुड़ने वाले हैं, उन विद्यार्थियों के लिए राजस्थान विश्वविद्यालय के हिंदी साहित्य के प्रथम वर्ष में जो सिलेबस लगा हुआ है, जो पाठ्यक्रम है, उसमें कौन-कौन से कवि है और क्या उन्हें पढ़ना है। तो देखिए राजस्थान विश्वविद्यालय का पाठ्यक्रम है आपके सामने। BA प्रथम वर्ष हिंदी साहित्य की कक्षा चली रही है, आप सब परिचित हैं इससे। और प्रथम प्रश्न पत्र, जैसा कि मैंने आपको बताया है कि हमेशा पद्य का जो पेपर रहेगा वो हमेशा फर्स्ट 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 ही रहेगा, चाहे वो फर्स्ट ईयर हो, चाहे वो सेकंड ईयर हो, चाहे वो थर्ड ईयर हो आपका। इसके बाद देखिए प्रथम वर्ष में, वो भी हम BA के प्रथम वर्ष में प्रथम प्रश्न पत्र के रूप में हम किसे पढ़ेंगे, आदिकाल और भक्तिकाल की हम जानकारी लेंगे। अभी आपको ये नाम नए लग रहे होंगे जिनके पास पहले हिंदी साहित्य नहीं था, और जिन विद्यार्थियों के पास हिंदी साहित्य था, जो ग्यारहवीं और बारहवीं में भी इसका अध्ययन करके आए हैं, वो तो इन नामों से परिचय प्राप्त कर ही चुके हैं। और देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि जिनके पास साहित्य नहीं था वो भी घबराए नहीं, क्योंकि उन्होंने जनरल हिंदी के रूप में इन कवियों के नाम तो पढ़े ही हैं, उन्होंने आदिकाल, भक्तिकाल, आधुनिक काल, इनके नाम तो सुने ही हैं। तो फिर जो है हम इस पाठ्यक्रम को देखकर जो है घबराए ना और इस पाठ्यक्रम को हम अब पढ़ना प्रारंभ करेंगे। तो देखिए आदिकाल और भक्तिकाल यानी कि मिक्स है, कुछ आदिकाल के कवि हमारे पाठ्यक्रम में लगे हुए हैं और कुछ भक्तिकाल के कवियों का अध्ययन हम इस पाठ्यक्रम के अंतर्गत करेंगे। तो देखिए सबसे पहले ढोला मारूरा दूहा, विद्यापति, बीसलदेव रास, कबीर, सूरदास, तुलसीदास, मलिक मोहम्मद जायसी, मीरा और रसखान, यानी कि ये कवि हमारे पाठ्यक्रम में लगे हुए हैं। और यहाँ से अगर हम देखें, और एक जो है ये रचना, एक तो ये रचना और एक ये रचना, ये दोनों ही हमें आदिकाल का परिचय दिलवाएगी हमें। और जितने भी हमारे कवि आपने अभी देखे हैं, ये सब जो हैं हम भक्ति काल के अंतर्गत इनका अध्ययन करेंगे। नाम जो है आप इन नामों से परिचय आपका है ही। इन नाम के आधार पर आपने कई पद्य की रचनाओं को पढ़ा है, कई कवितों को पढ़ा है, कई आपने सवैयों को पढ़कर आए हैं और कई जो है भक्तिकाल की, मीरा की, तुलसी की रचनाओं से आप अवगत हो चुके हैं। लेकिन अब हम देखते हैं कि हमारे इस पाठ्यक्रम में हमें क्या पढ़ना है। चलिए, ये तो थे हमारे कवि का परिचय। अब देखिए, बहुत सी जिज्ञासा मन में है कि 100 नंबर का प्रश्न पत्र है और 100 नंबर के प्रश्न पत्र में अब तक स्कूल में हमारे पास जो 80 नंबर का पेपर आता था और 20 नंबर हमारे स्कूल से जाते थे, लेकिन अब 100 नंबर जो है पूरे पेपर हमें खुद को ही लेकर आने हैं। तो पूरे 100 नंबर का पेपर आपका लगेगा इसके अंदर। देखिए कैसे उसका अंकों का विभाजन है, ये एक बार हम देख लेते हैं, इसका परिचय प्राप्त करते, करते हैं। कुल चार व्याख्याएं विकल्प, यानी कि आपके पास एग्जाम में चार व्याख्याएं आपको लिखने को मिलेगी, लिखने को मिलेगी। इट मीन्स यहाँ पर देखिए, एक कवि से केवल एक व्याख्या, यानी कि आपने जो अभी कवि के नाम देखे थे उस कवि में से एक व्याख्या आपको मिलेगी, केवल और केवल एक व्याख्या। ऑप्शन में आपके पास दूसरे कवि की व्याख्या आएगी, ये तो हम जान ही गए हैं। अब देखिए, कुल चार व्याख्याएं और विकल्प, यानी कि आठ व्याख्याओं में से हमें चार व्याख्याएं वहां पर करनी है और आठ व्याख्याएं हमारे जितने भी कवि हमारे पाठ्यक्रम में हैं उनमें से हमें एक एक मिलेगी ही। तो कबीर की मिल जाए, उसके साथ रसखान की मिल जाए, अथवा बीच में लिखा हुआ हो, ऐसे हमें वहां पर चार व्याख्याएं करनी है। और वो चारों जो व्याख्याएं हैं वो कितने अंकों का वेटेज लेकर आती है हमारे सामने। देखिए, एक व्याख्या नौ नंबर की है और नौ चौक छत्तीस होते हैं, तो चार व्याख्याएं हमें छत्तीस अंक दिलाएगी सौ में से, जो काफी बड़ा वेटेज रखती है हमारे लिए। यानी कि व्याख्याओं पर पकड़, हमें उसे एक लिखने का तरीका बहुत अच्छी तरह से आ जाना चाहिए। तो हमारे छत्तीस में से हम जो हैं कम से कम तीस नंबर तो अपने हाथों में हम अपने सेव कर लें। ये तो हुई व्याख्याओं की बात। अब देखिए, व्याख्याओं के बाद आपको क्या मिलेंगे पेपर में, कुल चार निबंधात्मक प्रश्न मिलेंगे और एक कवि से संबंधित एक ही प्रश्न आएगा। ये तो व्याख्या के समान ही है कि व्याख्या एक कवि की एक मिली तो प्रश्न भी एक कवि का एक ही आएगा। कभी भी पेपर के अंदर कबीर कबीर का प्रश्न आपको नहीं मिलेगा। कबीर के साथ जो है या तो सूरदास मिल जाए या तुलसीदास के साथ आपको रसखान मिल जाए, विद्यापति मिल जाए, तो तो परीक्षक पर निर्भर करता है ये सारा जो है कि कौन से कवि को वो किसके साथ आपके प्रश्न पत्र में जो है वो शामिल करेंगे। इसके बाद देखिए आप, अब जो प्रश्न है वो आपके चौदह नंबर का एक प्रश्न आएगा और चार प्रश्न आपको मिलेंगे, यानी कि चौदह चौक छप्पन नंबर जो है। अब तक आप जब ट्वेल्थ में अपने साहित्य की परीक्षा देते थे तो वहां पर आप जो है अब तक आपने किसी भी परीक्षा में 14 नंबर का जो है वो प्रश्न का उत्तर नहीं लिखा है। चूंकि अब धीरे धीरे आपका स्टैंडर्ड भी बढ़ता जा रहा है, आप बड़ी कक्षाओं में आ गए हैं, कॉलेज में आ गए हैं, तो यहाँ आपको डायरेक्ट 14 नंबर का एक बड़ा प्रश्न मिलेगा और एक नहीं चार प्रश्न मिलेंगे और चारों प्रश्न हमें करने हैं। यहाँ पर भी देखिए आंतरिक विकल्प दे हैं, यानी कि चार प्रश्न करने हैं, कितने में से आठ में से हमें चार प्रश्न करने हैं। आई बात समझ में? अब देखिए, अब ये तो हमारी बात हो गई व्याख्या की और ये हमारी बात हो गई प्रश्नों की। हमने देखा कि व्याख्या में मिली 36 नंबर की और प्रश्न मिले हमें 56 नंबर के, फिर भी हमारे आठ अंक अभी बचते हैं। तो उन आठ अंकों के लिए हमें क्या तैयारी करनी है? तो देखिए, दो टिप्पणियां आएगी या दो टिप्पणियां आपको लिखनी होगी, एक तो आदि काल में से और एक भक्ति काल की प्रवृत्तियों में से, यानी कि चार चार नंबर की जो है आपके पास दो टिप्पणियां मिलेगी और आपको दो टिप्पणियां लिखनी है। इस तरह से हमारा जो पूरा सौ अंक है वो कंप्लीट हो जाता है, यानी कि चार व्याख्याएं, चार प्रश्न और दो टिप्पणियां। दो टिप्पणियां जो है एक आदिकाल में से आएगी, एक भक्ति काल में से आएगी, या फिर जो है ये भी आंतरिक विकल्प दिए हुए होते हैं यहाँ पर, जो पिछली परीक्षाओं के प्रश्न पत्र अभी आप देखेंगे तो आपको क्या है कि दो टिप्पणियां लिखनी है, आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग लिखनी है, जो आप लिख पाए, जो आपको याद हो, वहां हम अच्छी तरह से प्रेजेंट कर पाए, वो टिप्पणियां हमें लिखनी है। तो देखिए, अभी हमने बात की पाठ्यक्रम की और पाठ्यक्रम के अंतर्गत ही हमने कवियों का परिचय भी प्राप्त किया, कौन कौन से कवि हमें फर्स्ट ईयर में पढ़ने हैं, उसके साथ हमने अंक विभाजन पर भी बात कर ली। तो ट्वेल्थ से तो हमारा पूरा जो है वो परिप्रेक्ष्य बदला हुआ है। आज तक हमने जो है इस तरह हिंदी साहित्य की जो है वो अब तक परीक्षा नहीं दी, लेकिन अब इस पैटर्न को फॉलो करते हुए हमें आगे बढ़ना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए, ये हमने बात कर ली अभी जो है पाठ्यक्रम को लेकर। अब आज जिस विषय को हम शुरू करने जा रहे हैं कक्षा में, वो हमारी प्रतियोगी परीक्षाओं में कैसे प्रश्न आते हैं उन पर हम बात करते हैं। प्रतियोगी परीक्षाओं में कौन-कौन सी प्रतियोगी परीक्षाओं में विषय वेटेज रखता है ये तो मैं आपको बता चुकी हूँ, लेकिन अब प्रश्न कैसे आते हैं आदिकाल और भक्ति काल में से, कैसे हम प्रश्नों से परिचय प्राप्त करेंगे। तो देखिए, पूर्व प्रतियोगी परीक्षाओं के प्रश्न शुरू करते हैं हम। पहला प्रश्न है हमारा, हिंदी साहित्य के इतिहास का काल विभाजन करने वाले प्रथम इतिहासकार है। देखिए, अभी हाल ही में आरपीएससी स्कूल लेक्चरर संस्कृत विभाग की परीक्षा हुई थी फर्स्ट ग्रेड की, उसमें आपके फर्स्ट ईयर में जो पाठ्यक्रम पढ़ेंगे उसमें से एक प्रश्न पूछा गया है और जब आप पढ़ लेंगे इस विषय को आज की कक्षा में, तब आप इस प्रश्न के उत्तर देने में सक्षम हो जाएंगे। तो प्रश्न के उत्तर को तो हम जानेंगे अपनी क्लास के एंड में। चलिए, प्रश्न आपके सामने है, दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। ऐसे कई प्रश्न आपके पास, इनमें सगुण निर्गुण उपासना विषयक कौन सा कथन सही नहीं है? आरपीएससी स्कूल लेक्चरर संस्कृत शिक्षा विभाग में 2020 में हाल ही में जो परीक्षा हुई है वहां ये प्रश्न आया है। तो देखिए, आज इस क्लास में फिर आपके सामने जो है दो आपके सामने क्या आए हैं, आपके सामने दो कीवर्ड आ गए हैं। एक तो है सगुण और निर्गुण। जब आज की विषय वस्तु को आप पढ़ लेंगे तो सगुण और निर्गुण को भी आप जान जाएंगे। अभी केवल हम प्रश्न पर बात कर रहे हैं। चार तथ्य आपको दिए गए हैं और चार तथ्य में से जो है वो निर्गुण सगुण उपासना विषय कौन सा कथन सही नहीं है, उसमें से आपको टिक करना है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, तीसरा प्रश्न है हमारे सामने, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो देखिए, निर्गुण भक्त सत्य के शोधक हैं, निर्गुण भक्ति में विश्वात्मा प्रभु के विश्वव्यापी अस्तित्व में आस्था प्रकट की गई है, निर्गुण भक्त वर्ण व्यवस्था के पक्षधर नहीं थे, निर्गुण भक्ति में लीला का महात्म्य है, है ना, लीला, निर्गुण भक्ति में लीला का महात्म्य है। इस तरह से हम देखेंगे कि कौन सा एक कथन जो है वो असत्य है, इसको भी हम जानेंगे अपनी कक्षा की एंड में। जब हम विषय को पढ़ लेंगे तो इसका उत्तर लगा पाना हमारे लिए और भी आसान हो जाएगा। चलिए, ये प्रश्न तो जो है वो हमने देख लिए हैं। अब साथ ही ये जो विषय है, अब हमें परीक्षा देनी है राजस्थान विश्वविद्यालय की। तो देखिए राजस्थान विश्वविद्यालय की पूर्व परीक्षाओं में कैसे हमें इस विषय में से प्रश्न मिले हैं। तो पहला प्रश्न आपका, आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियां। आप सभी अभी परिचय को प्राप्त कर चुके हैं, आप सभी ये जान गए हैं कि जो ये प्रश्न है हमें टिप्पणी परक मिलेंगे। जो हमारे चार अंक का प्रश्न आएगा और दो प्रश्न हमें करने हैं, चार दूनी आठ, आठ अंक के लिए हमें टिप्पणी लिखनी है और टिप्पणियां जो है आदिकाल और भक्तिकाल के परिवेश से आएगी, चाहे वो उसके नामकरण को लेकर हो, चाहे वो उसकी परिस्थितियों को लेकर हो, चाहे वो आदिकाल भक्तिकाल की विशेषताओं को लेकर हो। अब आप देखिए कि कौन से प्रश्न हमें किस तरीके से मिले हैं। तो देखिए आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियां, ये भी हमें मिला, और साथ में सगुण और निर्गुण भक्ति धारा में समानताएं, ये प्रश्न हमें मिला है हाल ही में हुई राजस्थान विश्वविद्यालय के नॉन कॉलेजिएट के जो विद्यार्थी हैं 2020 के, उनको ये प्रश्न मिला है। अब देखते हैं कि 2021 में हमें इनसे कैसा प्रश्न मिलेगा। तो देखिए फिर रासो काव्य की प्रवृत्तियां राजस्थान विश्वविद्यालय के नियमित 2019 के सन में हमें ये प्रश्न मिला है। इसके बाद देखिए आप अगला प्रश्न, रासो काव्य की प्रवृत्तियां। फिर इसके बाद देखिए निर्गुण व सगुण काव्य में अंतर। तो देखिए फिर हमें प्रश्न मिला है राजस्थान विश्वविद्यालय के नियमित 2018 की परीक्षा में। तो ये हमें प्रश्न मिला निर्गुण और सगुण काव्य में अंतर। आज जब विषय वस्तु को हम पढ़ लेंगे, टॉपिक हमारा क्लियर हो जाएगा, तो निर्गुण और सगुण में अंतर भी हम लिख पाएंगे। इसके बाद आदिकाल की सामान्य विशेषताएं, यानी कि आदिकाल को जब हम पढ़ेंगे उसकी विशेषताओं पर बात करेंगे तो ये प्रश्न का उत्तर भी हम जो है टिप्पणी परक लिख पाएंगे। ये भी मिलता है राजस्थान विश्वविद्यालय के नॉन कॉलेजिएट 2018 के प्रश्न पत्र में। चलिए आगे बढ़, तो हमें वही जो है प्रश्न कई बार हमारे रिपीट हुए हैं, तो इन्हीं प्रश्नों में से इस बार भी प्रश्न आने की संभावनाएं हैं। चलिए अब आज हम विधिवत रूप से इस कक्षा को प्रारंभ करने जा रहे हैं। साहित्य किसे कहते हैं? चूंकि हिंदी साहित्य की जो है वो कक्षा है, तो सबसे पहले तो हमारे विद्यार्थियों को पता होना चाहिए कि हिंदी साहित्य में साहित्य किसे कहते हैं। और हिंदी को तो हम जानते हैं कि हिंदी हमारी भाषा है जिसे हम बोलचाल की भाषा के रूप में प्रयोग करते हैं। और साहित्य क्या है, साहित्य को जानते हैं। देखिए साहित्य किसे कहते हैं, इस शब्द पर अपनी पकड़ बनाते हैं। चूंकि हिंदी साहित्य की हर कक्षा ही क्या है, कीवर्ड है। यहाँ पर हर जो शब्द है उसका अर्थ हमें समझना होगा और शब्दों के अर्थ को अगर हम समझ लेंगे तो साहित्य को पढ़ना हमारे लिए अत्यंत आसान हो जाएगा। तो देखिए, और जब शब्द, जब ये कक्षा चलती है तो हम शब्दों का क्या करते हैं, संधि विच्छेद करते हैं, इनको शब्दों को तोड़ने की प्रक्रिया भी हम सीख जाते हैं ताकि हर शब्द का अर्थ हमें समझ में आ जाए आसानी से। चलिए शुरू करते हैं आज की कक्षा को। अब देखिए, साहित्य जो शब्द है वो उत्पत्ति कैसे हुई उस शब्द की, उस शब्द की उत्पत्ति में किस किस का योगदान है। तो देखिए, साहित्य में स जो शब्द है वो क्या है, उपसर्ग है। देखिए इसके बाद, और हित जो है वो क्या है, मूल शब्द है। तो यानी कि साहित्य में मूल शब्द क्या हो गया आपका, हित हो गया, और जो स है वो उपसर्ग है। इसके बाद देखिए, ये जो यत प्रत्यय है ये संस्कृत का प्रत्यय है, और यत प्रत्यय में से जब हम लेते हैं तो हमारे सामने जो है वो यह शब्द को हम लेंगे संस्कृत में जब इसका प्रयोग करेंगे तो, तो देखिए स उपसर्ग, हित मूल शब्द और यत प्रत्यय लगने से साहित्य की व्युत्पत्ति हुई है। अब जब हमारे सामने ये व्युत्पत्ति तो हमने देख ली, लेकिन फिर भी अभी हमारे सामने जो हित शब्द है, तो हित का अर्थ क्या होता है, हित करने वाला, भलाई करने वाला, सबका हितैषी। और स का अर्थ क्या हो गया, सबका, यानी कि सबके हित को लेकर चलने वाला, सबकी भलाई करने वाला। वो जो हम काव्य पढ़ते हैं वो किस श्रेणी में आता है, वो रचना जो है साहित्य की श्रेणी में आती है। तो देखिए अब यथ प्रत्यय जो है हमारा यह इसमें से शेष रहता है। इसके बाद देखिए अब सहितस्य भाव साहित्यम, संस्कृत में लिखा भी गया है कि जो सहित का भाव लेकर चले वही साहित्य है। यानी कि समाज में जो सबको साथ लेकर चल रहा है, हित का भाव लेकर चल रहा है, भलाई का भाव लेकर चल रहा है, उपकार का भाव लेकर चल रहा है, उसे हम क्या कहते हैं, साहित्य कहते हैं। जिसको पढ़ने से समाज में सबका हित हो उसे हम साहित्य कह रहे हैं। साहित्य स्पष्ट हो गया, हिंदी तो स्पष्ट है ही, जिस भाषा को हम बोल रहे हैं उस भाषा के साहित्य की क्या लेनी है, अब हमें जानकारी लेनी है। ये हुआ हमारा साहित्य। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब साहित्य के तत्व, साहित्य के तत्वों की चर्चा भी आपसे कर लेती हूँ। देखिए भाव, कल्पना, बुद्धि, शैली। सबसे पहले हृदय में क्या उठेंगे, भाव, अनुभूति, तभी तो व्यक्ति जो है वो साहित्य लिखने के लिए प्रेरित होगा। फिर उस भाव में किसका पुट जोड़ेगा वो, किसका पुट डालेगा वो, कल्पना का। और जब भाव और कल्पना मिल गई तो फिर अपने बुद्धि कौशल से क्या करेगा, उसको वो लिखेगा। और फिर शैली कोई सी भी हो सकती है, चाहे वो गद्य की शैली हो, चाहे पद्य की शैली हो, उन शैलियों के भी कई जो है भाग हैं, कई विभेद हैं, उनमें से वो किसी को भी लेकर जो है वो साहित्य लिख सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आशा करती हूँ कि जो अभी तक हमने पढ़ा है वो स्पष्ट हो गया है। हालांकि पढ़ने की जो बात है अभी हमारी यहीं से शुरू हुई है, वो पूर्व प्रतियोगी परीक्षाओं की बात थी और इससे पहले हमने जो है वो प्रश्नों पर और हमारे पाठ्यक्रम पे चर्चा की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब साहित्य के रूप, चूंकि साहित्य की कक्षा है तो सभी विद्यार्थियों को पता होना चाहिए कि साहित्य के कितने रूप होते हैं। चूंकि पहली कक्षा है तो पहले हम थोड़ी सी बेसिक चीजों पर बात करेंगे और बेसिक चीजों को जानते हुए हम धीरे धीरे जो है ऊपर के पायदान पर बढ़ेंगे, आगे के चरणों की ओर हम बढ़ेंगे। तो देखिए साहित्य के रूप वैसे आपको पता है, लेकिन फिर भी जो है सामान्य रूप से मैं चर्चा कर लेती हूँ या बता देती हूँ कि अब तक हमने जो है साहित्य को गद्य में भी पढ़ा और पद्य में भी पढ़ा। भाई बारहवीं की कक्षा में हम जो है अभी तक क्या करते आए हैं, एक पेपर की परीक्षा देकर आए हैं जिसमें हमारे गद्य से भी प्रश्न आते थे और पद्य से भी प्रश्न आते थे। फिर क्या हुआ कि जब गद्य और पद्य को मिक्स कर देते हैं तो एक तीसरा रूप हमारे सामने आता है, वो कहलाता है हमारा चंपू साहित्य। तो देखिए अब आपके सामने जो है वो साहित्य के तीन रूप सामने आ गए हैं। पहला हमारा गद्य, फिर हमारा पद्य, और जब कुछ गद्य में लिखा हुआ हो और कुछ पद्य की पंक्तियां आए उसे हम कहते हैं चंपू साहित्य। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब गद्य है क्या, गद्य के बारे में जाने कि अगर मान लीजिए कोई आपसे पूछे कि भाई गद्य क्या है, उसका परिचय अपने शब्दों में दीजिए, तो हमें पता होना चाहिए कि भाई गद्य जो है वो गण मात्रा रहित साधारण बोलचाल की साहित्य शैली है। अब देखिए आपके सामने फिर एक कीवर्ड आ गया कि गण क्या है। तो जब हम छंदों की बात करते हैं, अगर हम छंदों को पढ़कर आए हैं और जो विद्यार्थी नहीं पढ़कर आए हैं वे भी घबराए ना, क्योंकि छंदों से परिचय भी हमारा प्राप्त हो जाएगा और छंद बड़े आसानी से हमें समझ में आ जाएंगे। तो छंद होते हैं जहां पर हमने यह माता राज भाल नस वाला पढ़ा, हमने वो सूत्र याद किया, यगण भगण मगण तगण, हमने इन शब्दों से भी परिचय प्राप्त किया। यानी कि जब छंद युक्त रचना या फिर हम कहें कि जहां पर गण और मात्रा रहित साधारण बोलचाल की जो साधारण शैली है उसे हम क्या कहते हैं, साहित्य शैली कहते हैं। तो देखिए जो गद्य है वहां पर गण मात्रा रहित साधारण बोलचाल की साहित्य शैली, ना तो वहां पर पद्य की जो छंदों में लिखी गई रचना होती है वो नहीं होती है। मस्तिष्क में जो भी भाव उतरे उन भावों को जब हम गण मात्रा रहित साधारण बोलचाल की भाषा में प्रस्तुत करते हैं तो वो शैली कहलाती है हमारी गद्य की शैली। तो फिर क्या होता है, अब चंपू चंपू पर बात करने से पहले हम बात करते हैं देखिए पद्य पर। तो पद्य पर क्या हो जाएगा, अगर पद्य जो साहित्य है वो पद्य काव्य क्या कहलाता है देखिए, तो पद्य जो है वो गण मात्रा सहित लयात्मक साहित्य शैली है। बात समझ में आ गई। अब देखिए यहाँ पर आ गई ना गण मात्रा सहित आ गई बात, तो यहाँ पर जो है छंदों में लिखी हुई जो रचना है वो आपके सामने लय के रूप में क्या आ रही है, जिन्हें गाया जा सकता है, गीति काव्य शैली में जिसे गाया जा सकता है, उस शैली में जब काव्य आ रहा है तो उसे हमने क्या कहा, साहित्य शैली में जब उसे प्रस्तुत किया तो वो कहलाए भाव। यानी कि यहाँ पर विचारों की प्रधानता रहती है और पद्य साहित्य में भाव जो है उसकी प्रधानता रहती है। और जब दोनों को मिक्स कर दिया जाता है, कुछ हमारा वर्णन गद्य में आता है, कुछ जो है वहां पर भाव या अनुभूति पद्य के रूप में प्रस्तुत किए जाते हैं, तो वो कहलाता है हमारा क्या, चंपू काव्य। और राउल वेल जो है, राउल वेल जो है हमारा सबसे पहला चंपू काव्य है जो पहाड़ों पर लिखित मिला है, शिला के रूप में जो है वहां पर अंकित मिला है, उसे हम कहते हैं हिंदी साहित्य का प्रथम जो है वो चंपू साहित्य है वो। तो देखिए साहित्य के रूपों से परिचय हमने प्राप्त कर लिया है, बड़ा आसान है ना देखिए साहित्य। अभी बहुत बेसिक बेसिक चीजों पर हम बात करेंगे ताकि आप विषय से जुड़ पाए, तो बिल्कुल आप घबराएं ना, आप इनको पढ़ें देखें तो साहित्य जो है वो अत्यंत सरल है। और क्योंकि साहित्य तो भाषा तो हम रोज ही जीवन की अभिव्यक्ति में प्रयोग में लेते हैं, इसलिए साहित्य को पढ़ना हमारे लिए और भी आसान हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब एक गद्य और पद्य की तुलनात्मक दृष्टि से हम तुलनात्मक अंतर कर लेते हैं। देखिए बहुत आसान है, जिसको अभी हमने पढ़ा उसी को बस यहाँ पर हमने लिख दिया है। तो देखिए अब गद्य, गद्य धातु में क्या बना, यथ प्रत्यय लगा, वही यथ प्रत्यय यहाँ पर लगा और क्या बन गया, वो गद्य बन गया। इसके बाद देखिए स्पष्ट कहना, कथन करना, गण मात्रा रहित बात कर चुके हैं इस पर हम अपनी, लय रहित, लय नहीं है, गद्य में कोई लय नहीं होती है, विचारों को केवल प्रस्तुत किया जाता है और विचारों को हम जो है वो पढ़ते हैं। प्रवाहमयता, प्रभावमयता रहेगी गद्य में, विचारों का एक सामंजस्य तालमेल बना रहेगा। गद्य के भेद होते हैं बहुत सारे, जिसमें से उपन्यास, कहानी, निबंध और हम कहें कि हमने जो है गद्य की विधाएं जो पढ़ी है वो सब गद्य के भेद के अंतर्गत आती है। तो फिर पद्य में क्या है, तो देखिए पद्य धातु में क्या लग गया यहाँ पर, वही संस्कृत का यथ प्रत्यय लग गया है। और उसके बाद चरण, चरण को हम क्या कहते हैं भाई, पद्य को हमने क्या कहा, चरण, कि भाई चरण के रूप में जो है श्रृंखला के रूप में हम कहें कि फिर भाई कविता या श्लोक का जो है वो अंश कहलाता है। इसके बाद गण मात्रा सहित है, बात कर ली हमने, छंदों की जो गण मात्रा है उसके साथ जो है ये आ रहा है, लय सहित है, संगीतात्मकता है और पद्य के भी भेद होते हैं, महाकाव्य, खंड काव्य, मुक्तक काव्य। और जैसे जैसे हमारे साहित्य में हम कवियों को पढ़ेंगे तो वहां पर काव्य रूप के रूप में जब हम चर्चा करेंगे तो हमारा परिचय और भी हो जाएगा कि भाई महाकाव्य किसे कहते हैं, खंड काव्य किसे कहते हैं, मुक्तक किसे कहते हैं, वहां पर हम इन शब्दों की चर्चा जरूर करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब इतिहास शब्द की व्युत्पत्ति, चूंकि हम हिंदी साहित्य के विद्यार्थी हैं तो जैसे हम इतिहास को पढ़ते हैं तो वहां पर इतिहास है क्या, इस तरह से यहाँ पर भी हम इतिहास शब्द की व्युत्पत्ति पर बात करते हैं। देखिए तो सबसे पहले तो हम देखें कि इतिहास शब्द जो है, क्योंकि पहले भी मैं आपसे बात कर चुकी हूं अभी कि हम यहाँ पर जिन भी शब्दों का अध्ययन करेंगे उन शब्दों को हम तोड़कर जरूर पढ़ेंगे, उसका संधि विच्छेद जरूर करेंगे। तो देखिए इति है और अस, इससे मिलकर हमारा क्या बना है, इतिहास शब्द बना है। जब हमने इन शब्दों को तोड़ लिया है, इसका संधि विच्छेद कर दिया है, तो अब हमें पता होना चाहिए कि इनका अर्थ क्या है। तो सबसे पहले तो आप देखिए इनका अर्थ, इति का अर्थ क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। है का अर्थ क्या हो जाएगा, निश्चित, और अस का अर्थ क्या हो गया, होना। देखिए एक शब्द जो है हम कई बार बोलते हैं इस कार्य की हमने इतिश्री कर ली, यानी कि इस कार्य को हमने क्या कर दिया, समाप्त कर दिया। तो इति का अर्थ क्या हुआ, समाप्त, और है का अर्थ क्या हुआ, निश्चित रूप से, और अस यानी होना, यानी कि आज जो हम इतिहास पढ़ रहे हैं अतीत में ये घटनाएं निश्चित रूप से घटित हुई थी, ऐसा निश्चित रूप से हुआ था, उसे आज हम इतिहास के रूप में पढ़ रहे हैं। तो ये तो इतिहास की बात की हमने। इसके बाद देखिए जिसकी निश्चित समाप्ति हो चुकी है, इतिहास, जो अतीत में घटनाएं घटित हुई उसे हम क्या कह रहे हैं, इतिहास कहते हैं। इसके बाद इतिहास का शाब्दिक अर्थ क्या है, उससे हमें परिचय प्राप्त हो जाए। ऐसा ही हुआ अथवा ऐसा ही था, तभी तो इतिहास लिखा गया। जितने भी युद्ध हुए, जो भी घटनाएं घटित हुई, ऐसी सत्य यथार्थ में घटित हुई, उन्हीं का तो वर्णन किया गया, उसे हमने इतिहास कहा।
तो इतिहास का संबंध हमेशा अतीत से होता है। इतिहास में वास्तविक या यथार्थ घटनाओं का ही समावेश किया जाता है। तभी तो हमें अगर कोई जानकारी लेनी है, अगर हमें पूर्व की जानकारी लेनी है तो हम किसके माध्यम से लेते हैं? इतिहास के माध्यम से लेते हैं, जो अतीत में घटनाएं घटित हो चुकी है। इसीलिए इतिहास में यथार्थ घटनाएं और सत्य का अंश अत्यधिक मात्रा में होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत सामान्य से परिचय, सामान्य सी बात थी, आपको समझ में आई गई है। अब देखिए, हमने साहित्य शब्द का अर्थ जान लिया, इतिहास शब्द की व्युत्पत्ति को भी जान लिया। चूंकि विद्यार्थी तो हम हैं हिंदी साहित्य के विद्यार्थी, तो हिंदी साहित्य का इतिहास क्या होता है उसको भी हम जान लें। तो देखिए, अब सबसे पहले साहित्य के इतिहास में प्राकृतिक घटनाओं, मानवीय क्रियाकलापों, ऐतिहासिक घटनाओं के स्थान पर साहित्यिक रचनाओं का अध्ययन ऐतिहासिक दृष्टि से किया जाता है, उसे हम कहते हैं हिंदी साहित्य का इतिहास। यानी कि सूर का जन्म, कबीर का जन्म, हम कहें कि भाई मीरा का जन्म कब हुआ, या जितने भी कवि हैं उनका पहला का, कालक्रम कौन सा था, बाद में आने वाले कवि कौन कौन से थे, कौन सी घटनाएं घटित हुई, इन सब का परिचय अगर हमें प्राप्त करना है, अगर हमें हिंदी का साहित्य का परिचय अगर प्राप्त करना है, कोई यथार्थ जानकारी हमें प्राप्त करनी है, तो उसमें सबसे बड़ा जो स्रोत है वो कौन सा है? साहित्य का इतिहास ही तो है। तो साहित्य के इतिहास के माध्यम से हम साहित्य के क्षेत्र में जितनी भी घटनाएं घटित हुई है, जो भी हमें जानकारी लेनी है यथार्थ रूप में, सत्य रूप में, वो हम यहाँ से ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, अब उसका ऐतिहासिक दृष्टि से अध्ययन किया जाता है। इसके बाद पढ़ते हैं, देखिए फ्रेंच विद्वान टैन के अनुसार साहित्य के इतिहास में तीन तत्व सक्रिय रहते हैं। कौन से हैं वो तीन तत्व? देखिए, जाति, वातावरण और क्षण विशेष। अब जो हमारा हिंदी साहित्य का इतिहास है उसमें जो है वो जाति, वातावरण, कैसी परिस्थितियां थी, कैसा वातावरण था, और क्षण विशेष, किस क्षण विशेष में वो काव्य लिखा गया और किस जाति पर आधार बनाकर ये काव्य लिखा गया। तो जाति, वातावरण, क्षण विशेष मुख्य रूप से साहित्य के इतिहास में सक्रिय रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, अब चूंकि मैंने हिंदी साहित्य की इतिहास की बात कर ली, आपको इतिहास शब्द की व्युत्पत्ति बता दी, तो फिर हमारा थोड़ा सा नैतिक धर्म हो जाता है कि हम हिंदी साहित्य की लेखन परंपरा को भी जानें। हालांकि हम यहाँ पर विस्तृत चर्चा नहीं करेंगे, दो मूल रूप से जो है मुख्य रूप से दो ही नाम पर मैं आपके साथ चर्चा करूंगी और विस्तृत अध्ययन हम आगामी कक्षाओं में करेंगे, तो आप बिल्कुल घबराएं ना। अभी तक हमने जो है वो साहित्य शब्द को जाना, इसके बाद हमने इतिहास शब्द की व्युत्पत्ति पर बात की, फिर हमने हिंदी साहित्य के इतिहास को जान लिया। अब हम आ रहे हैं साहित्य लेखन की परंपरा की भाई हिंदी साहित्य के इतिहास को लिखने वाले प्रारंभिक गणेशकर्ता के रूप में किसे याद किया जाता है और फिर किसको फॉलोअर मानकर अनुयायी करते हैं, कौन इसको जो है वो लेकर आए। तो देखिए, अब सबसे पहले अगर हम बात करें तो हिंदी साहित्य की लेखन परंपरा का श्री गणेशकर्ता के रूप में गार्सा द तारसी का नाम लिया जाता है। यानी कि हिंदी साहित्य का जो सर्वप्रथम इतिहास था वो किसने लिखा? गार्सा द तारसी ने लिखा। और गार्सा द तारसी जो थे वे फ्रांस के रहने वाले थे और फ्रेंच लैंग्वेज में जो है इन्होंने इसे लिखा। तो उस इतिहास का नाम आपके सामने आएगा। देखिए, बड़ा ही अजीब सा नाम है, चूंकि फ्रेंच भाषा में लिखा गया है। तो देखिए इनके ग्रंथ का नाम क्या है, इस्तवार द ला लितेत्यूर एंदुई हिंदुस्तानी, और ये लिखा गया अठारह सौ उनचालीस में। आई बात आपको समझ में कि भाई चूंकि फ्रेंच में है ये और फ्रेंच में लिखा गया है, लेकिन हमें नाम याद करना होगा क्योंकि कई बार तथ्यात्मक प्रश्न के रूप में हमें परीक्षा में मिलता है, तो नाम याद हो जाएगा, इस्तवार द ला लितेत्यूर एंदुई हिंदुस्तानी। मुझे तो याद हो ही गया, रटी गया, लेकिन आप लोगों को भी याद हो जाएगा आप इस तरह से याद करेंगे तो। तो देखिए सबसे पहले इतिहास लेखन की परंपरा को लेकर आने वाले हैं गार्सा द तारसी। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब मैंने अभी जो है आपको केवल मैंने अभी कहा था कि दो नामों पर ही हम चर्चा करेंगे। इस लेखन की परंपरा अत्यंत विस्तृत है, अभी हम अनावश्यक रूप से उस पर चर्चा नहीं करेंगे। हमें बस ये पता होना चाहिए कि प्रथम इतिहास किसने लिखा हिंदी साहित्य का, और फिर आज तक हम किसे मानते आ रहे हैं, किस इतिहास को लेकर हम काम कर रहे हैं। चलिए, तो वो इतिहास भी हमें पता होना चाहिए। तो वो इतिहास है हमारा आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास, जो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में लिखा गया, और इसी इतिहास को लेकर जो है हम आज तक कार्य कर रहे हैं। इसके बाद खूब फेरबदल हो चुका है, अनेक इतिहासकारों ने अनेक जो है वो फेरबदल कर कर नए अन्वेषक के रूप में इतिहास को लिखने का प्रयास किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब प्रत्येक देश का साहित्य वहां की जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है। साहित्य परंपरा के साथ उस उनका सामंजस्य दिखाना ही साहित्य का इतिहास कहलाता है। बहुत ही इनकी परिभाषा जो है प्रसिद्ध है और कई बार कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछी गई है, तो हमें याद होना चाहिए कि ये जो कथन है, ये वक्तव्य किसका है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है और हिंदी साहित्य के इतिहास के बारे में इन्होंने दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम अब देखिए आपके सामने जो है वो हिंदी साहित्य का काल विभाजन करने वाले प्रथम श्री गणेश कर्ता डॉक्टर जॉर्ज ग्रियर्सन है। चूंकि अब देखिए हमने इतिहास लेखन की बात कर ली, अब हम बात कर रहे हैं काल विभाजन की। चूंकि हम किसी भी विषय के विद्यार्थी हो, वहां पर विषय को हम विभाजन करके ही पढ़ते हैं। चाहे आप हिस्ट्री के विद्यार्थी हैं तो आपने वहां पर भी देखा है कि भाई आपके कौन सा युग होता है, कभी वहां पर मिडाइवल युग होता है, तो कभी वहां पर आपका जो है प्राचीन युग होता है, फिर आपका जो है आधुनिक विश्व का इतिहास का भी आप अध्ययन करते हैं। तो इस तरह इतिहास भी जो है वो अनेक भागों में विभाजित होता है, उसे अनेक कालों में विभाजित किया जाता है। इसी तरह हमारे हिंदी साहित्य का जो विभाजन है वो भी किया गया है, जिसे हम काल विभाजन के नाम से जानते हैं। तो आपने अभी पढ़ा कि इतिहास लेखन की परंपरा में श्री गणेश कर्ता के रूप में गार्सा द तारसी को याद किया जाता है। इसी तरह काल विभाजन में सबसे पहले जो काल विभाजन देने वाले हैं वो गणेश कर्ता कौन है, डॉक्टर जॉर्ज ग्रियर्सन, जिन्होंने अठारह सौ नवासी में अपना काल विभाजन दिया। लेकिन अब देखिए, अब आपके सामने एक जानकारी और आ रही है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा विभाजन। अभी वहां भी हमने देखा गार्सा द तारसी के बाद शुक्ल जी का जो इतिहास है उससे हम तथ्यात्मक जानकारी को प्राप्त करते हैं। इसके बाद आप देखिए कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ही हिंदी साहित्य का काल विभाजन प्रस्तुत किया। क्या है वो काल विभाजन, देखिए तो सबसे पहले हिंदी साहित्य का काल विभाजन, क्योंकि अब हम आदिकाल और भक्ति काल को पढ़ना प्रारंभ करेंगे तो उससे पहले हमें हिंदी साहित्य का काल विभाजन पता होना चाहिए। मोटे रूप से तो हमें पता है कि हिंदी साहित्य के काल विभाजन के रूप में हमने हिंदी साहित्य के इतिहास को चार भागों में विभाजित किया। सबसे पहला जिसे हम वीर गाथा काल के नाम से जानते हैं और द्विवेदी जी ने उसे आदिकाल कहा। दूसरा हम जानते हैं कि भक्ति काल, तीसरा हम जानते हैं रीति काल और चौथा हम जानते हैं आधुनिक काल के नाम से। ये चार मोटे मोटे रूप से तो हमें चार काल विभाजन या चार हमें हिंदी साहित्य के इतिहास के नाम याद है, लेकिन अब हम और सूक्ष्म इसका अध्ययन करते हैं। देखिए तो सबसे पहले आप देखिए वीर गाथा काल, आदिकाल, विक्रम संवत 1050 से 1375 विक्रम संवत, ये समय सीमा भी हमें याद होनी चाहिए क्योंकि कई बार तथ्यात्मक रूप से समय सीमा को लेकर भी प्रश्न आ जाते हैं। तो देखिए वीरगाथा काल मैंने अभी बताया आपको, आचार्य शुक्ल ने तो वीरगाथा काल कहा, लेकिन आदिकाल जो है द्विवेदी जी ने दिया इसका नाम। इसके बाद आप देखिए पूर्व मध्यकाल यानी कि भक्तिकाल, यानी कि पहला विभाजन तो आपका ये हो गया है। इसके बाद जो है वो दूसरा विभाजन क्या हो गया आपका, पूर्व मध्यकाल भक्तिकाल जिसे हमने कहा। तो दो विभाजन तो आपके सामने आ गए। और भक्ति काल की समय सीमा भी आप याद कर लीजिए, विक्रम संवत 1375 से विक्रम संवत 1700 तक याद हो गया अब आपको। देखिए कैसे भक्ति काल से पहले हमें क्या याद करना होगा, आदिकाल या वीर गाथा काल। लेकिन आदिकाल की समय सीमा अवधि क्या हो गई है हमारी, विक्रम संवत 1050 से 1375। और जो हमारा दूसरा काल है वो भक्ति काल के नाम से जाना जाता है, जिसकी समय सीमा अवधि क्या है, विक्रम संवत 1375 से 1700 तक। दो काल आपके सामने आ गए, दो और आने हैं, बड़े ही आसान है देखिए वो। तो तीसरा काल जो हमारे सामने आया ये हमारा हो गया दूसरा। तीसरा काल जो हमारे सामने आया वो कौन सा है, उत्तर मध्य काल या फिर रीतिकाल। रीतिकाल के नाम से हम जानते ही हैं, जहां आप बारहवीं कक्षा में भूषण को पढ़कर आए हैं और भूषण को तो जनरल हिंदी के कवि के रूप में भूषण को सबने पढ़ा है। तो देखिए अब आप उत्तर मध्यकाल, उसी रीतिकाल के कवि हैं भूषण, और उस रीतिकाल की समय सीमा अवधि क्या है, विक्रम संवत 1700 से 1900 विक्रम संवत तक। चौथा काल है हमारा आधुनिक काल, जिसे हम गद्य काल आचार्य शुक्ल जी ने कहा है, विक्रम संवत 1900 से उन्नीस सौ चौरासी या अब तक जो अद्यतन चला आ रहा है उसे हम आधुनिक काल के नाम से जानते हैं। पहली बात तो ये। अब देखिए विद्यार्थियों, आपको पढ़ना क्या है, केवल इसमें से आदि काल और हमारा भक्ति काल, यानी कि पहला और दूसरा जो हमारा काल है वो हमें फर्स्ट ईयर के अंदर पढ़ना है। इन दो कालों को हम आगे पढ़ेंगे, ज्यादा बर्डन नहीं है, दो छोटे से काल है, इनको हमें पढ़ना है। इनके कवियों का परिचय भी हमने देख ही लिया था कि किस किस कवि को हमें पढ़ना है, तो वे कवि भी जो हैं वो इस युग से संदर्भ रखते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब आदिकाल शुरू करते हैं। देखिए अब आदिकाल को सबसे पहले हिंदी साहित्य का प्रथम काल है और आचार्य शुक्ल ने इसे वीर गाथा काल कहा। थोड़ा सा सामान्य जानकारी तो हम लेकर आए होंगे, हमने पढ़ी होगी कि भाई इस युग में बहुत सारे युद्ध हुए थे, राजपूतों ने जो युद्ध किए थे, तब इस युग को क्या कहा गया, वीर गाथा काल कह दिया। किसने? आचार्य शुक्ल ने। लेकिन इस वीर गाथा काल को द्विवेदी जी ने क्या कहा, आदिकाल कहा। समय सीमा अवधि याद हो ही गई है आपको, 1050 विक्रम संवत से 1375 तक। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए हिंदी साहित्य के जन्म काल, शिशुकाल, प्रारंभिक काल को ही आदिकाल कहा जाता है। इसके बाद देखिए आप राजनीतिक दृष्टिकोण से जब भारत में हर्षवर्धन के साम्राज्य का पतन हो रहा था, हिंदी साहित्य का उदय हो रहा था। अब जब हम अध्ययन करेंगे अपनी आगामी कक्षाओं में, तब हम देखेंगे जब हम आदिकाल के कवियों का अध्ययन करेंगे तो वहां आदिकाल की परिस्थितियों के संदर्भ में हम बात करेंगे, आदिकाल की विशेषताओं का हम विस्तार से अध्ययन करेंगे, क्योंकि वहां हमें नंबर के लिए, चार नंबर के लिए हमें वहां उत्तर लिखना है, तो वहां हम विस्तृत चर्चा करेंगे कि कौन सी उसकी परिस्थितियां रही, क्योंकि हिंदी साहित्य में जब हम अध्ययन करते हैं तो वहां परिस्थितियों पर भी प्रश्न आते हैं। अभी हमने देखा है कि पूर्व परीक्षाओं में हमें प्रश्न मिले हैं, वैसे तो परिस्थितियों का ज्ञान भी हमें होना चाहिए, उस युग की विशेषताएं, उस युग का नामकरण को लेकर अगर कोई विवाद है तो उसका प्रश्न भी आता है। तो इन प्रश्नों पर हमें अपनी पकड़ बनानी है, इस विषय वस्तु को अभी हमें जानना है। तो हिंदी साहित्य का उदय हो रहा था। इसके बाद देखिए आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी क्या कहते हैं आदिकाल के बारे में, अत्यधिक विरोधों एवं व्याघातों का युग कहते हैं, क्योंकि अब केंद्रीय शक्ति जो थी वो हर्षवर्धन की जो है वो हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद केंद्रीय शक्ति क्षीण होने लगी थी और देश पर जो है वो अत्यधिक आक्रांताओं के क्या होने लगे थे, आक्रमण होने लगे थे। इसीलिए अत्यधिक विरोधों एवं व्याघातों का युग कहा है द्विवेदी जी ने इसे। बहुत ज्यादा युद्ध हुए और जब युद्ध होते हैं, शत्रुओं को पराजित करना है तो फिर बहुत ज्यादा अंतर्विरोध और जो है वो युद्धों का ही ये युग रहा। इसीलिए तो शुक्ल जी ने इसे वीर गाथा काल नाम भी दिया है। इसके बाद देखिए अब नामकरण, अब आदिकाल के नामकरण को लेकर विवादास्पद स्थिति है, हमें प्रश्न मिले भी हैं पिछली परीक्षाओं में, तो देखिए क्या क्या नाम आपके सामने आ रहे हैं। तो सबसे पहले तो जो नाम है वो आदिकाल हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने दिया है। इसके बाद देखिए आप वीर गाथा काल आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने दिया। इसके बाद देखिए आप संधि चारण काल देने वाले कौन है, डॉक्टर रामकुमार वर्मा है। इसके बाद चारण काल किसने दिया है, डॉक्टर ग्रियर्सन ने दिया है। सिद्ध सामंत काल राहुल सांकृत्यन ने ये नाम दिया है। फिर बीजवपन काल महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ये नाम देते हैं। इसके बाद आरंभिक काल मिश्र बंधुओं ने जो है ये नाम दिया है। अभी केवल मैं केवल नाम पर चर्चा कर रही हूँ, चूंकि प्रश्न का उत्तर हमें परीक्षा में लिखना होगा, इसलिए विस्तृत चर्चा जो है हम इसकी आगामी कक्षाओं में करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए फिर शून्य काल भी कहा, क्योंकि जितने इतिहासकार आए उन्होंने उन परिस्थितियों को देखकर उस युग का अध्ययन कर कर अपने अनुसार जो है इनके नाम दिए हैं। तो गणपति चंद्रगुप्त ने इसे शून्य काल कहा। इसके बाद देखिए अंधकार अंधकार काल पृथ्वीराज कमल कुलश्रेष्ठ ने इसे अंधकार काल भी कहा है। इसके बाद देखिए आप वीर काल, यानी कि वीर गाथा काल तो किसने दिया था, आचार्य शुक्ल ने दिया था, लेकिन वीर काल नाम देने वाले कौन है, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र हैं।
फिर अपभ्रंश काल, अब अपभ्रंश काल किसने दिया इसे? धीरेन्द्र वर्मा, बच्चन सिंह जो हैं वो इसे क्या देते हैं? अपभ्रंश काल भी कहते हैं। जातीय साहित्य भी कहा इन्होंने इसे। इसके बाद देखिए आप आगे, पुरानी हिंदी काल किसने कहा? चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी ने इसे ये नाम दिया है। तो आदिकाल का नामकरण देखा, नाम और युग तो एक था, काल एक है, लेकिन कितने नाम हमारे सामने आ गए हैं। अब जब हम इन पर सामान्य चर्चा करेंगे कि भाई ये नाम ठीक नहीं है, ये नाम सही नहीं है, ये क्यों उचित है, ये क्यों अनुचित है, इस तरह से जब हम समीक्षा करेंगे तो फिर हमारे प्रश्न का उत्तर अपने आप ही तैयार हो जाएगा जो हमें टिप्पणी के रूप में लिखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब आदिकालीन साहित्य का विभाजन, चूंकि आदिकाल का हमने अभी परिचय प्राप्त किया, आदिकाल में हर्षवर्धन की मृत्यु हो चुकी है, आदिकाल को बहुत सारे नामों से जाना जाता है, बहुत सारे नाम आए, लेकिन सर्वसम्मति से फिर आदिकाल को आदिकाल के रूप में कहा जाने लगा। इसके बाद आदिकालीन साहित्य का विभाजन, कि इसमें जो साहित्य लिखा गया उसका विभाजन किस रूप में आया, तो देखिए सबसे पहले जो है वो अपभ्रंश साहित्य भी यहाँ पर लिखा गया अपभ्रंश भाषा में। इसके बाद जैन साहित्य, जैन कवि हुए इस युग में, उन्होंने जैन साहित्य भी लिखा। इसके बाद देखिए फागु साहित्य, यानी कि होली को लेकर, फाग को लेकर जो रसिक शैली में काव्य लिखा गया उसे हमने फागु साहित्य कहा। इसके बाद सिद्ध साहित्य, यानी कि सिद्ध भी आए, सिद्ध चौरासी होते हैं। हालांकि मैंने बस थोड़ा सा आपको परिचय दे दिया, लेकिन इनका विधिवत अध्ययन हम करेंगे। इसके बाद देखिए नौ नाथ हम जानते हैं, तो नाथ साहित्य भी आपका आदिकाल की श्रेणी में आता है। इसके बाद रासो साहित्य तो है ही, जो वीर गाथात्मक या वीर काल की जो वीर रस को लेकर काव्य रचना लिखी गई वो हमारी आती है रासो साहित्य के अंतर्गत। इसके बाद देखिए लौकिक साहित्य, जो ढोला मारूरा दूहा अभी हमने अपने पाठ्यक्रम में देखा है, वो इसी रचना के अंतर्गत, इसी साहित्य के अंतर्गत आएगा। इसके बाद देखिए विद्यापति भी हमें आदिकाल के अंत में जो है वो कवि के रूप में मिलते हैं, तो आदिकाल में हम विद्यापति का अध्ययन भी करते हैं। और जब विद्यापति यहाँ पर लिखा हुआ आ गया है तो फिर हम जो है वो अमीर खुसरो का अध्ययन भी जो है वो आदिकाल के कवियों के अंतर्गत करते हैं। तो ये है आदिकालीन साहित्य का विभाजन और इतनी सामग्री को पढ़ना है। लेकिन अभी हमें यहाँ पर इन सब का परिचय मैंने केवल तथ्यात्मक जानकारी के लिए आपको दिया है, अभी विस्तृत अध्ययन हमें नहीं करना है। आप घबराएं ना कि आदिकाल में हमें इतना पढ़ना है, विषय जो है इतना जटिल होता जा रहा है। तो अभी केवल ये सामान्य जानकारी के रूप में आपसे मुझे इनका परिचय करवाना था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियों को, किसी भी युग की प्रवृत्तियों को जाने बिना, उस युग की विशेषताओं को जाने बिना हम उस युग के बारे में परिचय प्राप्त नहीं कर सकते हैं। इसीलिए आदिकाल की प्रवृत्तियां आपके सामने आ रही है। देखिए इसके बाद देखिए आदिकालीन साहित्य में मुख्यतः निम्नलिखित तीन प्रवृत्तियां दिखाई देती है, तीन विशेषताएं दिखाई देती है। कौन सी है वो तीन विशेषताएं देखिए तो आप वीर गाथात्मक काल, इसके बाद आप देखिए दूसरा हमारा जो है वो धार्मिकता, तीसरी हमारी जो है वो श्रृंगारिकता, यानी कि वीर गाथा से संबंधित भी हमें साहित्य मिलता है और फिर धार्मिकता का पुट भी हमें मिलता है, वो साहित्य भी हमें वहां मिलेगा और श्रृंगार में डूबी हुई रस की रचनाएं भी हमें मिलेगी वहां पर, श्रृंगारिक रसिक प्रवृत्ति की रचनाएं भी हमें यहाँ पर मिलती है। तो मुख्य रूप से तीन प्रवृत्तियां हमारे सामने आई। अब आदिकाल की जो सामान्य प्रवृत्तियां हैं देखिए, अब ये वीर गाथात्मक किसमें मिलती है हमें, रासो रचनाओं में, बात कर चुकी हूं मैं अभी आपसे। और सिद्धनाथ व जैन कवियों की रचनाओं में हमें क्या मिलेगा, धार्मिकता का पुट मिलेगा। और श्रृंगारिकता कहाँ मिलेगी, विद्यापति की जो पदावली है वहां हमें श्रृंगारिकता का रूप दिखाई देगा। अब देखिए आगे, अब राज्याश्रित साहित्य, रासो साहित्य की विशेषताएं या फिर हम कहें कि आदिकाल की जो विशेषताएं हैं वो यहाँ पर हम पढ़ते हैं। देखिए अब, क्योंकि मुख्य रूप से यही विशेषताएं हमारी परीक्षा में आएगी कि आदिकाल की विशेषताएं लिखो, तो आदिकाल की विशेषताओं में हम मुख्य रूप से जो प्रवृत्ति उभर कर आई थी रासो साहित्य की, उन्हीं विशेषताओं को वहां पर हम लिखेंगे। और ये राज्य में आश्रित थे, ये कवि राजा के आश्रय में रहकर कविता लिखते थे, इसलिए इन्हें राज्याश्रित कवि कहा गया है। इसके बाद देखिए इनकी विशेषताओं में सबसे पहली जो मुख्य विशेषता है वो है आश्रयदाताओं का अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन यहाँ पर किया गया है। अतिशयोक्ति हम जानते हैं कि जब अतिशय वर्णन किया जाए, खूब बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया जाए, तो वहां पर जो है वो ऐसा उस काल के कवियों ने किया, अपने आश्रयदाताओं की बहुत ही कल्पना से युक्त जो है वो अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन वहां पर किया गया है। इसके बाद देखिए अंगिरस वीर और सहायक रस श्रृंगार। चूंकि देखिए आदिकाल को शुक्ल जी वीर गाथा काल कहते हैं, इसलिए अंगी का अर्थ होता है मुख्य। मुख्य रस कौन सा है इसमें, अंगी का अर्थ क्या हो गया, मुख्य। तो मुख्य रस कौन सा है, वीर रस। और वीर रस का सहायक बनकर कौन आया है, श्रृंगार। जब राजा युद्ध में व्यस्त रहता था, जब वीर रस से कविताएं लिखी गई और जब राजा युद्ध से लौट आता था तो राजा श्रृंगारिकता में डूब जाता था, तो फिर श्रृंगार से युक्त कविताएं वहां पर लिखी गई। इसके बाद देखिए आप, अब देखिए अब दूसरी विशेषता है युद्धों का जीवंत वर्णन, क्योंकि इस युग का कवि जो है वो लेखनी का और जो है वो कलम का और किसका, तलवार का, दोनों का धनी था। जब युद्ध नहीं होते थे तो वो राजा के लिए क्या करते थे, रचनाएं लिखा करते थे, और जब युद्ध होते थे तो वो तलवार को उठाकर युद्ध भूमि में जाते थे। इसीलिए युद्धों का जीवंत वर्णन जो है वो आदिकाल की एक प्रमुख विशेषता है। इसके बाद देखिए सामंती समाज संस्कृति का यथार्थ चित्रण, किस तरह का समाज था और समाज में सामंत प्रथा जो थी वो संस्कृति का उसका चित्रण वहां पर किया गया है। इसके बाद सामान्य जन की उपेक्षा, जब राजा युद्धों में व्यस्त रहेगा और सामंती समाज जो है उसका जो क्या रहेगा, बोलबाला रहेगा, तो सामान्य जन की उपेक्षा तो होगी ही। इसीलिए यहाँ पर सामान्य जन की ओर कोई ध्यान नहीं दिया गया। बस जो राजा था वो या तो युद्धों में व्यस्त रहा या फिर वो अपने श्रृंगार रस में डूबा रहा, इसीलिए सामान्य जन उपेक्षित हो गया इस युग के काव्य में। इसके बाद देखिए आप संकुचित राष्ट्रीयता। अब यहाँ पर एक जो राष्ट्रीयता है वो संकुचित राष्ट्रीयता है, क्योंकि हर्षवर्धन की जो केंद्रीय शक्ति क्षीण हुई तो हर राज्य, भारत का जो हर छोटा छोटा राज्य था वो क्या बन गया, देश जो था वो राज्य में विभक्त हो गया और हर राज्य का राजा जो था वो क्या करने लगा, अपने ही राज्य को देश मानने लगा। अगर उस राजा के पास वाले राज्य पर अगर कोई विदेशी आक्रमण कर रही है तो फिर उस राजा ने हेल्प नहीं की, उसकी मदद नहीं की, इसीलिए यहाँ पर केवल उसका जो सीमा थी वहीं तक उसकी जो राष्ट्रीयता थी वो सीमित हो गई। इसीलिए इस युग में संकुचित राष्ट्रीयता की भी उपाधि दी गई है। अब आगे बढ़ते हैं, देखिए और विशेषताएं हमारे सामने आ रही है। ऐतिहासिकता की अपेक्षा काल्पनिकता। आदिकाल में सबसे बड़ी जो कमी हमें मिली है वो है कि यहाँ पर ऐतिहासिक तथ्यों के साथ इस युग के कवियों ने छेड़छाड़ की और बहुत कुछ कल्पना से युक्त असत्य बातें यहाँ पर लिखी गई है। इसीलिए यहाँ पर ऐतिहासिकता की दृष्टि से इस युग की रचनाओं पर प्रश्नवाचक चिन्ह लग जाता है और काल्पनिकता का पुट जो है यहाँ पर अधिक डाला गया है। पृथ्वीराज रासो जो बीसल देव के द्वारा लिखी गई है, उस पृथ्वीराज रासो को तो कुछ हमारे समीक्षक क्या मानते हैं, अर्ध प्रमाणिक मानते हैं, कुछ उसको अप्रमाणिक मानते हैं और कुछ उसे प्रमाणिक मानते हैं। इतनी बड़ी काव्य रचना पर ही एक प्रश्नवाचक चिन्ह लगा हुआ है। तो ऐसे यहाँ पर तथ्यों के साथ छेड़छाड़ तो सब कवियों ने की है। इसीलिए इस युग की जो कविताएं हैं वो ऐतिहासिकता की अपेक्षा उसमें काल्पनिकता का पुट अधिक डाला गया है। इसके बाद देखिए आगे बढ़ते हैं। अब अगली विशेषता शिल्पगत वैशिष्ट्य। क्यों? चूंकि हम यहाँ पर जिस भी युग की विशेषताएं लिखेंगे तो कुछ तो उस युग की विशेषताएं जो खास खास हमारे सामने आई है वो लिखेंगे, और चूंकि साहित्य के हम विद्यार्थी हैं तो फिर हमें शिल्पगत वैशिष्ट्य भी आना चाहिए उस युग के संदर्भ में। तो सबसे पहले आप देखिए भाषा का साहित्य कौन सी भाषा में लिखा गया। तो देखिए सबसे पहले जो है वो डिंगल भाषा यहाँ पर थी, और डिंगल भाषा जो है वो अपभ्रंश प्लस राजस्थानी, और डिंगल में कठोर शब्दों का प्रयोग किया जाता है। जब युद्धों का वर्णन था तब डिंगल भाषा का प्रयोग इसमें किया गया। इसके बाद देखिए आप पिंगल, अपभ्रंश प्लस ब्रज प्लस राजस्थानी, यानी कि जहां पर श्रृंगार का वर्णन किया गया है वहां पर अपभ्रंश के साथ कुछ ब्रज की शब्दावली का प्रयोग भी किया गया है, इसलिए और ब्रज जो भाषा है वो अत्यंत कोमल कांत होती है इसीलिए, और राजस्थानी तो है ही। तो पिंगल जहां पर ब्रज का क्या हो जाए, समावेश हो जाए, और डिंगल जहां कठोर शब्दों के साथ अपभ्रंश के साथ डायरेक्ट क्या जाए, राजस्थानी भाषा आ जाए। और पिंगल में क्या रहेगा, अपभ्रंश भी रहेगा, ब्रज भाषा भी रहेगी और राजस्थानी भाषा भी रहेगी। तो दोनों ही भाषा जो है वो रही, ये युद्धों के वर्णन में रही और ये श्रृंगार के वर्णन में जो है वो कवि ने उपयोग में प्रयोग में ली। इसके बाद देखिए आप छंद वैविध्य, छंदों का वैविध्य दिखाई देता है हमें आदिकाल की काव्य रचना में, काव्यगत विशेषताओं में। तो देखिए कौन कौन से छंद हैं। तो छंद वैविध्य जो पृथ्वीराज रासो है उसमें ऐसा कहा जाता है कि भाई उनसत्तर छंद जो है उसमें प्रयोग में लिए गए हैं, जो नए नए छंद पहले कभी प्रयोग में नहीं लिए गए थे, उन नए छंदों का प्रयोग जो है वो रासो काव्य के अंतर्गत किया गया है। प्रबंध व मुक्तक काव्य, किसी कवि ने जो है प्रबंध के रूप में कोई कवि रचना लिखी है, काव्य रचना लिखी है, और किसी ने जो है वो मुक्तक के रूप में काव्य रचना लिखी है, और ये निर्भर करता है कवि की व्यक्तिगत शैली कैसी है, वो किसमें लिखना चाहता है। अब आगे अब देखिए अभ्यास प्रश्न भी बनते हैं, आदिकाल का हमने अध्ययन कर लिया है। तो देखिए हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा का सूत्रपात किसने किया था? अभी हमने बहुत अच्छे से उस समीक्षक को, उस इतिहासकार का नाम हमने याद कर लिया है। तो क्या आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं, क्या गार्सा द तारसी है, जॉर्ज ग्रियर्सन है या फिर शिव सिंह सेंगर है? तो हमें नाम याद हो गया है कि नहीं, हिंदी साहित्य की इतिहास लेखन परंपरा को सबसे पहले लेकर आने वाले कौन थे भाई? गार्सा द तारसी थे, जिनके इतिहास ग्रंथ का नाम क्या है? इस्तवार द ला लितेत्यूर एंदुई एंदुस्तानी। तो सही उत्तर हो गया ये। दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास ग्रंथ का नाम बताइए। इसका अध्ययन भी आज की कक्षा में हमने किया है, तो वो नाम आपको याद हो गया है। और वो नाम क्या ये है, क्या वो नाम ये है, क्या वो नाम ये है? तो वो नाम क्या है? हिंदी साहित्य का इतिहास। ये हमने देखा भी, पढ़ा, उन्नीस सौ उनतीस में इसे लिखा गया। दो छोटे से अभ्यास प्रश्न जो हमने अभी विषय वस्तु पढ़ी, आपकी उस पर पकड़ बनी गई है और वो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ भी गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब हम आज की कक्षा में हमने आदिकाल का अध्ययन तो कर लिया, भक्तिकाल को भी पढ़ना हम प्रारंभ करते हैं। तो देखिए कुछ चित्र आपके सामने लगे हुए हैं। ये फोटो आपको समझ में आई गई है कि ये चित्र किसका है, कबीर का। आपकी पाठ्य पुस्तकों में आपने इस चित्र को जरूर देखा होगा अब से लेकर अब तक की कक्षाओं में। फिर ये आपके जो हैं वो किसका है, सूरदास जी का हो गया। ये आपको दिख ही रहा है कि तुलसीदास जी की है, और ये जायसी, और ये तो सब जानते ही हैं, सर्वविदित है ही कि मीरा की राय है। तो यानी कि भक्ति काल में हम इन सब का क्या करेंगे, अध्ययन करेंगे। तो देखिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए अब भक्ति काल को हिंदी का हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल कहा जाता है। स्वर्ण धातु सब धातुओं में क्या होती है, सबसे महंगी होती है और सबको प्रिय होती है। इसी तरह हमारा हमारे हिंदी साहित्य के जो चार काल हैं उसमें से भक्ति काल को स्वर्ण युग या स्वर्ण काल कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए क्योंकि तथ्यात्मक प्रश्न कई बार परीक्षाओं में पूछा जाता है, और जॉर्ज ग्रियर्सन ने इसे भक्ति काल का स्वर्ण काल, भक्ति काल को हिंदी साहित्य का क्या कहा है, स्वर्ण काल कहा है। और हिंदी का सर्वप्रथम उल्लेख श्वेताश्वतर उपनिषद छह ऑब्लिक तैंतीस में मिलता है कि भक्ति शब्द अगर सबसे पहले कहाँ मिलता है तो हमें ये इस उपनिषद के अंदर मिलता है, इतने इसमें से ही यहाँ इसका परिचय मिलता है। इसके बाद देखिए अब भक्ति शब्द की व्युत्पत्ति, क्योंकि हमने हर शब्द की व्युत्पत्ति पर बात की है, तो देखिए मोनियर विलियम्स क्या कहते हैं इसके बारे में। तो मोनियर विलियम्स ने कहा भक्ति शब्द की व्युत्पत्ति भज, और भज का अर्थ क्या होता है, भाग लेना। धातु में क्या लगा दिया, तिक्न प्रत्यय लगा दिया और प्रत्यय जुड़ने से हुई, यानी कि भज धातु में जब हम तीन प्रत्यय लगाते हैं तो तीन प्रत्यय लगाने से न का लोप हो जाता है और शब्द हमारे सामने आता है भक्ति। तो भक्ति का अर्थ क्या है, अपने उपास्य आराध्य ईश्वर के ऐश्वर्य में लीन रहना, उसके प्रति अत्यंत अगाध विश्वास, प्रेम, श्रद्धा को प्रकट करना क्या कहलाता है, भक्ति कहलाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब भक्ति काल को भी आचार्य शुक्ल ने पुनः चार भागों में बांटा है। तो जब हम साहित्य पढ़ रहे हैं तो विभाजन अभी हमारे सामने कई आ रहे हैं और उन विभाजन पर हम चर्चा प्रारंभ करते हैं। देखिए तो आचार्य शुक्ल ने भक्ति काल को किन चार भागों में बांटा उसे हम पढ़ते हैं। तो सबसे पहले देखिए भक्ति काल, इसका सबसे पहला जो है क्या भक्ति काल का विभाजन हम दो भागों में करते हैं। सबसे पहला तो निर्गुण काव्य धारा और सगुण काव्य धारा। आज की कक्षा में हमने ये कीवर्ड्स देखे हैं तो इन पर हम अपनी पकड़ बनाते हैं। इस कीवर्ड को जानने का प्रयास करते हैं कि निर्गुण और सगुण है क्या, भक्ति काल में क्यों ये धाराएं चली। तो देखिए अभी तो केवल हम साहित्य के विद्यार्थी हैं, सामान्य विद्यार्थी हैं, तो इन शब्दों को देखें कि भाई जो निर्गुण है उसमें क्या लगा है, निर जो है वो उपसर्ग लगा और यानी कि जो गुण से रहित है वो हो गया निर्गुण, और सगुण में जो क्या है गुणों के साथ है वो क्या हो गया सगुण। यानी कि किसी निर्गुण की बात हो रही है और किसी सगुण की बात हो रही है, जो गुणों के साथ है और जो गुणों से रहित है। यानी कि भक्ति काल में अभी हमने देखा कि कोई भक्त जो है अपने आराध्य, अपने उपास्य के प्रति क्या करता है, उसके ऐश्वर्य में लीन होता है। तो जो बिना गुण से युक्त ईश्वर के आराध्य के लीन हो रहा है, उसके ऐश्वर्य में लीन हो रहा है, वो भक्त हमारे कहलाते हैं गुण काव्य धारा के। और जो गुणों के साथ युक्त ईश्वर में उसकी भक्ति में लीन हो रहे हैं भक्त, वो कहलाते हैं हमारे सगुण काव्य धारा के भक्त। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए इसके बाद देखिए आप, अब निर्गुण काव्य धारा को भी हमने दो भागों में विभाजित किया है, बात कर लेते हैं। एक तो ज्ञानाश्रयी काव्य धारा, दूसरी प्रेमाश्रयी काव्य धारा। बहुत सारे विभाजन आपके सामने आ गए हैं, लेकिन ये विभाजनों से आप घबराए ना, क्योंकि विभाजन तो हमें पढ़ने हैं और ये याद भी हो जाएंगे, हैबिचुअल भी हो जाएंगे। आज तो आपको बहुत कुछ नया नया लग रहा होगा कि आज हमारे सामने कितना जो है वो कितनी विषय वस्तु सामने आ गई है, वो भी अलग अलग प्रकार की। तो देखिए निर्गुण को हमने दो भागों में विभाजित किया, ज्ञानाश्रयी काव्यधारा, प्रेमाश्रयी काव्यधारा और कृष्णाश्रयी काव्यधारा और रामाश्रयी काव्यधारा भेद है हमारे सगुण काव्य धारा के। चलिए ये चार नाम आ गए, नाम से स्पष्ट हो रहा है। देखिए ये तो आपको स्पष्ट हो ही गए होंगे, कृष्ण को आधार बनाकर जिन्होंने भक्ति की वो कहलाई धारा कृष्णाश्रयी शाखा। और फिर जो राम को आधार बनाकर जिन भक्तों ने रचनाएं लिखी वो कहलाई रामाश्रयी शाखा के कवि वो कहलाए। इसके बाद देखिए अब निर्गुण में भी दो भाग हो गए, जिन्होंने ज्ञान को आधार बनाया, ज्ञान का आश्रय लिया, वो कहलाए हमारे ज्ञानाश्रयी काव्यधारा के कवि। जिन्होंने प्रेम को आधार बनाकर, प्रेम को संबल बनाकर जिन्होंने काव्य रचना लिखी, वो कहलाए हमारे प्रेमाश्रयी शाखा। अब चूंकि हमने इनका तो परिचय प्राप्त कर लिया, तो इनके प्रतिनिधि कवियों का भी हमें परिचय प्राप्त होना चाहिए। तो देखिए संत काव्य बहुत पढ़कर आए होंगे आप, संत काव्य, सूफी काव्य, और ये नाम भी अभी कीवर्ड्स के रूप में हमने देखे थे। तो संत काव्य जो है वो इसी निर्गुण की ज्ञानाश्रयी शाखा को संत काव्य नाम दिया आपके डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने, और संत काव्य धारा के प्रवर्तक कवि कौन है? कबीर हैं। इसके बाद आप देखिए प्रेमाश्रयी काव्य धारा, इसको नाम किसने दिया? सूफी काव्य नाम किसने दिया है? डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने। और इसके जो प्रवर्तक कवि हैं, वो प्रतिनिधि कवि हैं, वो कौन है? जायसी। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब कृष्णाश्रयी में कृष्ण काव्य को आधार बनाकर जिन्होंने लिखा, और सूरदास इसके जो हैं वो प्रतिनिधि कवि के रूप में, और मीरा का नाम भी तो हम जानते हैं, लेकिन प्रतिनिधि कवि के रूप में सूर और फिर रसखान और मीरा का अध्ययन भी हम करेंगे इसके अंतर्गत। इसके बाद देखिए राम काव्य के रूप में जो है आधार बनाकर जिस प्रतिनिधि कवि का अध्ययन किया जाता है वो है हमारे तुलसी। तो यानी कि भक्ति काल को चार भागों में विभाजन, चार भक्ति काल को चार भागों में हमने विभाजित भी कर लिया, और चार काल को विभाजित करने के बाद हमने उनके इस विभाजन को भी पढ़ लिया, और इस विभाजन को जानने के बाद इनके प्रतिनिधि कवियों पर भी हमने अपना अपनी पकड़ बना ली है, परिचय हमने प्राप्त कर लिया है। वापिस एक देखिए रिपीटेशन कर लेते हैं। भक्ति काल को हमने दो भागों में विभाजित किया। सबसे पहली जो धारा है वो निर्गुण काव्य धारा है, दूसरी हमारी सगुण काव्य धारा है। अभी केवल हमने चर्चा की है कि निर्गुण जो बिना गुणों के हैं और जो गुणों के साथ है उसे हमने सगुण कहा। निर्गुण को फिर हम दो भागों में विभाजित करते हैं, ज्ञानाश्रयी और दूसरी कौन सी है हमारी प्रेमाश्रयी। ज्ञानाश्रयी में ज्ञान को आधार बनाकर लेकर चलने वाले कवि कहलाए हमारे संत काव्यधारा के कवि, जिसमें कबीर हमारे प्रतिनिधि कवि हैं। प्रेम को आधार बनाकर, प्रेम को संबल बनाकर लिखने वाले कवि जब आए तो वो सूफी काव्यधारा कहलाई, और वे कवि प्रवर्तक कवि के रूप में हमें याद है कि जायसी का अध्ययन हम करेंगे। इसके बाद अगर हम सगुण में चलते हैं तो सगुण को फिर हम दो भागों में विभाजित करते हैं, जिन्होंने कृष्ण को आधार बनाकर काव्य लिखा, जिन्होंने राम को आधार बनाकर काव्य लिखा। कृष्णाश्रयी शाखा के सूरदास हो गए और तुलसीदास जी जो है हमारे रामाश्रयी शाखा के हो गए। ये विभाजन आपको याद हो गया होगा, अच्छी तरह से रट गया होगा। ऐसे कई विभाजन आपको याद हो जाएंगे, रट जाएंगे, पर धीरे धीरे अभ्यास से ये आप जो है अध्ययन करेंगे, अपना होमवर्क करेंगे तो फिर आप भी जो है टिप्स पर इनको बता सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए निर्गुण काव्य धारा देख लेते हैं कि निर्गुण काव्य धारा क्या है। तो देखिए अब आप संत काव्य धारा और सूफी काव्य धारा दोनों ही निराकार ईश्वर में विश्वास करके चली। यानी कि निराकार का मतलब समझ में आया, जिस ईश्वर का कोई आकार नहीं है, कोई रूप नहीं है, कोई जाति नहीं है, कोई गुण नहीं है, ऐसे निराकार ईश्वर का विश्वास करके जो चलती है वो काव्य धारा हमारी कहलाती है निर्गुण काव्य धारा। और सूफी और संत दोनों ही हमारे निर्गुण काव्य धारा के निराकार ईश्वर में अपना विश्वास व्यक्त करके चलते हैं। इसके बाद देखिए दोनों काव्य धाराएं ही निर्गुण निराकार ईश्वर की आराधना में समान महत्व रखती है, चाहे वो ज्ञानाश्रयी हो चाहे वो प्रेमाश्रयी हो। इसके बाद देखिए आप निर्गुण भक्ति धारा में ब्रह्मानुभूति को महत्व दिया गया है कि उस ब्रह्म की, उस ईश्वर की क्या करनी है, हमें अनुभूति करनी है।
उसे अपने अंदर अनुभूतियों के माध्यम से क्या करना है, अनुभूत करना है। इसके बाद देखिए अब आप इस धारा के साधक कवियों ने स्वीकार किया कि ईश्वर एक है, वो निर्गुण है, निराकार है, वह सर्वव्यापी है, संसार के कण कण में उसकी सत्ता व्याप्त है। ऐसा जो निर्गुण, ऐसी जो विचारधारा को लेकर चले उसे हमने कहा निर्गुण काव्यधारा के कवि। इसके बाद देखिए अब आप निर्गुण ईश्वर को खोजने के लिए मंदिर, मस्जिद, काबा, काशी जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। फिर इसके बाद देखते हैं अब हम निराकार ब्रह्म दृश्यमान सत्ता नहीं है, वो हमें दिखाई नहीं देता है, निराकार है, वह तो केवल आत्मा और मन में अनुभव करने की वस्तु है, उसे केवल अनुभूति के माध्यम से व्यक्त किया जा सकता है। कबीर ने कई बार कहा भी है, सूरदास जी ने भी ये पंक्तियां कही है कि अगर कोई गूंगा व्यक्ति है और वो अगर गुड़ को खा लेता है तो उस मीठी अनुभूति को वो शब्दों में व्यक्त नहीं कर सकता है। इसी तरह जिस भी भक्त ने, जिस भी साधक ने निर्गुण ईश्वर की आराधना के माध्यम से निर्गुण ईश्वर को प्राप्त कर लिया है तो उस अनुभूति को वो अपने शब्दों में व्यक्त नहीं कर सकता है। फिर देखिए अब आप निर्गुण ब्रह्म की अनुभूति ज्ञान और प्रेम से ही संभव है। ज्ञान से संभव है तो ज्ञानाश्रयी, प्रेम से संभव है तो प्रेमाश्रयी शाखा के वो कवि कहलाए। इसके बाद देखिए आप ज्ञानाश्रयी साधकों ने साधना पक्ष के अंतर्गत ज्ञान को अधिक महत्व दिया है। बात समझ में आई कि भाई इन्होंने तो जो ज्ञानाश्रयी है ज्ञान को और साधना को अधिक महत्व दिया। इसके बाद देखिए प्रेमाश्रयी नाम से लग रहा है कि भाई साधना के पक्ष के अंतर्गत प्रेम को अधिक महत्व दिया है, प्रेम से ईश्वर को प्राप्त करने का जो है उन्होंने मार्ग बताया है। सगुण काव्यधारा क्या है देखिए, सगुण साकार रूप में ईश्वर की आराधना की जाती है तो वो सगुण साकार रूप हम सभी जानते हैं कि मूर्ति के रूप में, किसी भी कैलेंडर के रूप में, कोई भी हम जो है वो फोटो ले आए, उस रूप में अगर सगुण साकार रूप में अगर ईश्वर की आराधना की जा रही है तो वो कहलाती है हमारी सगुण काव्य धारा। फिर सगुण भक्त ये मानकर चले कि ईश्वर भले ही निर्गुण निराकार हो, किंतु जगत का उद्धार, धर्म की स्थापना, साधु संतों की सुरक्षा, भक्तों की प्रतिष्ठा के लिए शरीर धारण करके अवतार रूप में पृथ्वी पर क्या करते हैं, अवतरित होते हैं और वे सगुण रूप में क्या करते हैं, सगुण काव्यधारा के कवियों के आराध्य के रूप में हमारे सामने आते हैं। इसके बाद सगुण भक्ति वैष्णव भक्ति से उत्पन्न हुई थी और इसका संबंध भागवत धर्म से एवं वाल्मीकि रामायण से अधिक प्रभावित है। तो वैष्णव विष्णु को मानने वाले, शैव जो हैं वो शिव को मानने वाले, तो सबसे पहले जो सगुण भक्ति है वो वैष्णव भक्ति से उत्पन्न हुई थी। आगे बढ़ते हैं, देखिए अब एक तुलनात्मक अध्ययन तो बनता ही है क्योंकि निर्गुण का परिचय भी हमने प्राप्त कर लिया, सगुण काव्यधारा के बारे में भी हमने जान लिया। तो तुलनात्मक रूप से जब हम अध्ययन कर लेंगे तो तुलनात्मक रूप से अध्ययन करने के बाद ये निर्गुण और सगुण काव्यधारा स्पष्ट हो जाएगी, क्योंकि आपने देखा था कि पूर्व परीक्षाओं में आपको ऐसे प्रश्न मिले हैं तो आपके पास भी ऐसा प्रश्न आ सकता है, तो उत्तर लिखने के लिए हमारे पास विषय वस्तु होनी चाहिए। तो देखिए निर्गुण काव्यधारा, निर्गुण भक्ति में निराकार ईश्वर की उपासना की जाती है, बात कर ली हमने। यहाँ पर सगुण भक्ति में ईश्वर के साकार सगुण ईश्वर की उपासना की जाती है।
इसके बाद देखिए, निर्गुण में निर्गुण में ईश्वर का रूप रंग गुण जाति नहीं होती है। सगुण भक्ति में ईश्वर का रूप गुण जाति होती है। बात कर चुके हैं इसमें हम। हम जानते हैं कि श्री कृष्ण के माता पिता कौन थे, राम के माता पिता कौन थे, लेकिन निर्गुण ईश्वर में कोई भी जो है परिचय प्राप्त नहीं कर पाते हैं। सूक्ष्म ब्रह्म की अनुभूति है यहाँ पर, और यहाँ पर लीला अवतारों की महिमा है। जितनी भी कृष्ण की लीला है, राम ने जो कुछ किया संसार में, वो सब जो है उनकी लीलाओं के कारण, उनके किए गए कार्यों के कारण संसार में उनकी महिमा है। और जो निर्गुण निराकार है वो सूक्ष्म ब्रह्म की अनुभूति का केवल उसको अनुभूति से ही प्राप्त किया जा सकता है। देखिए और क्या अंतर है इसमें। निर्गुण भक्ति में बाह्य आडंबर, तीर्थ यात्रा, मंदिर मस्जिद, नमाज, तिलक, छापा, जपमाला का विरोध किया गया है। सगुण भक्ति में मूर्ति पूजा, सत्संग, तीर्थ यात्रा आदि को महत्वपूर्ण बताया गया है। बिल्कुल हम सब जानते हैं ये उपादान जो है भक्ति के काम में भी लिए जाते हैं। नाम स्मरण, मनन, गुरु का सानिध्य ही ईश्वर प्राप्ति का क्या है, सबसे बड़ा मार्ग है। यानी कि हम केवल नाम स्मरण करें ईश्वर का, मनन करें, और गुरु को जो है यहाँ पर ईश्वर से भी जो है ऊपर की उपाधि दी गई है। गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने जिन गोविंद दियो बताए। कबीर का बहुत ही प्रसिद्ध दोहा है, यानी कि कबीर ने गुरु को ईश्वर से भी अधिक ऊंचा सम्मान दिया है। इसके बाद देखिए ईश्वर की आस्था का केंद्र क्या है, यहाँ पर मूर्ति है। मूर्ति के रूप में उस ईश्वर की क्या की जा रही है, आराधना की जा रही है। चलिए अभ्यास प्रश्न देख लेते हैं। अब हम अभ्यास प्रश्न है हमारे, सगुणोपासक भक्त भगवान के सगुण और निर्गुण दोनों रूप मानता है, पर भक्ति के लिए सगुण रूप ही स्वीकार करता है, निर्गुण रूप ज्ञान मार्गियों के लिए छोड़ देता है। यह कथन किस आलोचक का है? अब चार कथन आ गए हैं, तो बस अभ्यास प्रश्न जो है वो ये किसने कहा है देखिए, तो ये तथ्यात्मक जानकारी जो दी है वो ये कथन कहने वाले हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जो है वो निर्गुण और सगुण के लिए जो है ये बात कही है। चलिए विद्यार्थियों, तो अब तक आज का जो हमने विषय पढ़ा उस विषय में से जितने हम प्रश्नों का उत्तर कर पाएंगे उन प्रश्नों के उत्तरों को देखते हैं। देखिए तो सबसे पहला जो हमारा पूर्व प्रतियोगी परीक्षाओं के प्रश्न हमने देखे थे उसमें से पहला प्रश्न है, हिंदी साहित्य के इतिहास का काल विभाजन करने वाले प्रथम इतिहासकार हैं। तो देखिए आज हमने इतिहास लेखन की परंपरा को भी हमने पढ़ा और आज हमने इतिहास का काल विभाजन करने वाले लेखक का परिचय भी हमने प्राप्त किया। तो काल विभाजन करने वाले कौन है? क्या जॉर्ज ग्रियर्सन है, क्या शिव सिंह सेंगर ने किया, या फिर आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, या फिर मिश्र बंधु ने? तो हमें बिल्कुल रट गया है, हमें याद हो गया है कि हिंदी साहित्य का सबसे पहले काल विभाजन करने वाले इतिहासकार हैं डॉक्टर जॉर्ज ग्रियर्सन। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ये। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए इनमें सगुण और निर्गुण उपासना विषयक कौन सा कथन सही नहीं है। आज की कक्षा में हमने सगुण को पढ़ लिया, निर्गुण पर हमने अपनी पकड़ बना ली, दोनों के अंतर को भी हमने जान लिया। तो चार ऑप्शन को पढ़कर हम बड़ी आसानी से और तुरंत ही हम इसका उत्तर जो है वो लगा लेंगे। देखिए ऑप्शन क्या है, सगुण और निर्गुण दोनों ही उपासक, सत्संग, गुरु महिमा तथा स्मरण के साथ पहले ऑप्शन को पढ़ते हैं। देखिए, सगुण और निर्गुण दोनों ही उपासक सत्संग, गुरु महिमा तथा स्मरण के साथ साथ तीर्थाटन को भी भक्ति का आवश्यक अंग मानते थे। अवतार सगुण उपासना का मेरुदंड है, ये हमने आज पढ़ा। निर्गुण उपासक पुराणों में वर्णित अवतारों और उनमें विग्रह आदि को नहीं मानते, ये भी निर्गुण के बारे में बिल्कुल सही बात है। फिर अवतारवाद का खंडन करने के बावजूद भी निर्गुण उपासक ब्रह्म को इंद्रिय गम्य बनाने के लिए उस निर्गुण निराकार प्रतीक आदि का आरोप करते हैं, बिल्कुल सही है। तो हमने आज की कक्षा में पढ़ा कि जो निर्गुण है वो क्या करते हैं, तीर्थाटन या जो भक्ति के बाह्य आडंबर है उनके लिए उनके जीवन में उनकी भक्ति की साधना में कोई स्थान नहीं है, इसीलिए जो है वो सही उत्तर इसका हो जाएगा ये। और हमसे पूछा भी यही है कि असत्य कथन कौन सा है, तो सही उत्तर हमारा हो जाएगा पहला ऑप्शन। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। देखिए अब ये भी जो है आपके सामने चार तथ्यात्मक जो है वो वस्तुएं आई है, चार जो है आपके सामने ऑप्शन है। इन चारों ऑप्शन को जो हम पढ़ते हैं तो देखिए, निर्गुण भक्त सत्य के शोधक हैं, बिल्कुल सही है। निर्गुण भक्ति में विश्वात्मा प्रभु के विश्वव्यापी अस्तित्व में आस्था प्रकट की गई है, ये भी बिल्कुल सही है कि जो निर्गुण का भ्रम है वो संसार के घट-घट में व्याप है, संसार के कण-कण में उसका निवास है। इसके बाद निर्गुण भक्त वर्ण व्यवस्था के पक्षधर नहीं थे, बिल्कुल सही है, उन्होंने जाति पाति का विरोध किया है। इसके बाद देखिए, निर्गुण भक्ति में लीला का क्या है, महात्म्य है। तो निर्गुण भक्ति में लीला का महात्म्य है, ये हमने जो है वो निर्गुण भक्ति में नहीं पढ़ा, ये हमने पढ़ा था सगुण भक्ति में। तो जो असत्य कथन है और सही उत्तर जो है हमारा यही हो जाएगा, बिल्कुल सही। तो इस तरह से हमने अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं के प्रश्नों के उत्तर को भी देख लिया। अब कक्षा की एंड की ओर बढ़ते हुए हम जो है संभावित प्रश्नों पर बात कर लें, क्योंकि आज की कक्षा में जो हमने अध्ययन किया है वही आज का हमारा संभावित प्रश्न है। तो देखिए, निर्गुण एवं सगुण काव्यधारा में अंतर स्पष्ट कीजिए। अब आप लोग क्या करेंगे कि आज हमने निर्गुण काव्यधारा को भी पढ़ा, सगुण काव्यधारा को भी पढ़ा, तो आप लोग क्या करेंगे, अब इस विषय पर अपनी लेखनी के माध्यम से आप इस प्रश्न के उत्तर को लिखेंगे, क्योंकि आगामी परीक्षा में हमें ये प्रश्न जो है वो मिलने की संभावनाएं हैं कि भाई निर्गुण और सगुण में अंतर क्या है। इस तरह से आप जो है अपने इस होमवर्क को करें। इस होमवर्क को करने के साथ ही वापस एक छोटा सा होमवर्क हमें फिर करना है। क्या करेंगे हम लोग सभी जो हैं वो Parishkar world का जो यूट्यूब चैनल है इसे हम सब्सक्राइब करेंगे, और सब्सक्राइब करने के साथ ही हमें क्या करना है, इसका जो बेल आइकन है इसे हमें क्लिक करना है, ताकि जो भी प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित नई नई जानकारियां हैं, नए नए वीडियोज हैं, आप तक पहुंच जाएं और आप अपने प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी में लाभ को प्राप्त करें। इसके साथ साथ ही विद्यार्थियों हमें क्या करना है, Parishkar College का जो यूट्यूब चैनल है उसे भी हमें क्या करना है, सब्सक्राइब करना है। और सब्सक्राइब करने के बाद तो हम क्या करते हैं, जो भी हमारा बेल आइकन होता है उसे हम क्लिक करते ही हैं, तो वो होमवर्क भी हमें करना है, ताकि आप क्या करेंगे, इससे आपको लाभ क्या होगा, जो भी नए नए नोटिफिकेशन है, जो भी नई जानकारी है, जो भी आपके पास BA, BCom, BSc जिसकी भी आपको जानकारी लेनी हो, आपके मित्रों के साथ इसे शेयर करना हो तो आप ये कर सकते हैं और इस चैनल के माध्यम से आप अपने ज्ञान में वृद्धि कर सकते हैं।
धन्यवाद।
सब्सक्राइब करें Parishkar कॉलेज यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर करें, जिससे हमारे सभी वीडियोस नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचें।